हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका स्टडी हैक चैनल में। तो जैसा आपको पता है कि आज हमारी Static gk की क्लास होती है, तो आज मैं लाया हूँ Static gk में Census 2011, जनगणना 2011। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके अपकमिंग एग्जाम के लिए। सारे एग्जाम में बहुत सारे क्वेश्चन इनसे पूछे जाते हैं। अगर आप इसको पढ़ के गए तो आपके दो नंबर तो पक्के हो जाएंगे, ठीक है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है किसी भी अपकमिंग एग्जाम के लिए, ठीक है। तो चलिए इसको डिस्कस करते हैं। तो आपको जैसे पता है कि जनगणना 2011 कब पेश हुआ था, तो जनगणना 2011 दिल्ली में पेश हुआ था 31 मार्च को, 31 मार्च 2011 को पेश हुआ था। और किनके द्वारा हुआ था, ठीक है, तो केंद्रीय गृह सचिव थे, कौन थे उस समय, जी के पिल्लई। और किनके द्वारा हुआ था, और रजिस्ट्रार जनरल और सेंसस कमिश्नर थे सी चंद्रा मौली, सी है, ठीक है। तो सी चंद्रा मौली और जी के पिल्लई के द्वारा पेश किया गया था Census 2011 का, ठीक है। कब किया गया था, नई दिल्ली में किया गया था 31 मार्च 2011 को, ठीक है। तो चलिए बात करते हैं कि आखिर इसमें था क्या, ये इतना इंपॉर्टेंट है क्यों, तो इस पे बेस्ट क्वेश्चन भी करेंगे हम। तो पहले देख लेते हैं कि है क्या, ये सेंसस में क्या क्या है। तो Census 2011 का जो था वो फिफ्टीन सेंसस था इंडिया का, ठीक है। हम बात करें भारत की 15वीं जनगणना थी 2011 वाली, लेकिन अगर हम बात करें आज़ाद भारत की, तो आज़ाद भारत की 7वीं जनगणना थी, ठीक है। तो जनगणना हुआ तो उसका कोई मोटो भी होगा, ठीक है। उसके मोटो को बोलते हैं आदर्श वाक्य भी था। तो क्या था, आवर सेंसस आवर फ्यूचर, हमारी जनगणना हमारा भविष्य, ठीक है। तो आप इसको याद रखना क्योंकि इससे क्वेश्चन बन सकता है कि Census 2011 का मोटो क्या था, ठीक है। तो आप याद रखना आवर सेंसस आवर फ्यूचर, ठीक है। और बात कर ले कि टोटल कॉस्ट कितना था, कितना कॉस्ट एस्टिमेट किया गया था 2011 के सेंसस में, तो ये किया गया था 2200 करोड़, इसको या बोल सकते हैं 22 बिलियन, ठीक है। इसको आप 22 बिलियन भी बोल सकते हो, ठीक है। तो जनगणना 2011 की कुल अनुमानित लागत थी 2200 करोड़ रुपए थी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। तो सबसे पहला सेंसस जो था, ठीक है, वो किसके द्वारा किया गया था, तो लॉर्ड मेयो के द्वारा। कब किया गया था, तो 1872 में। तो लॉर्ड मेयो का जो टाइम पीरियड था वो क्या था, 1869 से लेके कब तक था, तो 1872 तक था, ठीक है। तो 1872 में फर्स्ट सेंसस इन्होंने इनके द्वारा कंडक्ट करवाया गया था, ठीक है। और सक्सेसफुल किनके द्वारा हुआ था, तो फर्स्ट सक्सेसफुल सेंसस कह सकते हैं कि सफल, प्रथम सफल जनगणना जो था 1881 में लॉर्ड रिपन के द्वारा किया गया था। तो इनका कार्यकाल देख ले कि इनका कार्यकाल कब से कब तक था, तो इनका कार्यकाल था 1880 से लेके 1884 तक, ठीक है। तो इनके कार्यकाल में मैं बता दूं कि एक आया था फैक्ट्री एक्ट भी आया था, फैक्ट्री एक्ट 1881 भी इनके कार्यकाल में आया था और इनको बोलते हैं गुड वाइसराय ऑफ इंडिया, ठीक है, इनको बोलते हैं गुड वाइसराय, ठीक है, ऑफ इंडिया। मैंने सोचा कि ये सब थोड़े इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है, ये सब हिस्ट्री के इंपॉर्टेंट पॉइंट है, हो सकता है इससे क्वेश्चन आ सकते हैं, तो मैंने सोचा इसको साथ के साथ यहीं पे डिस्कस कर दूं। जब जिक्र ही हुआ है लॉर्ड मेयो और लॉर्ड रिपन की, तो इनसे रिलेटेड इंपॉर्टेंट चीज़ मैंने डिस्कस कर दी, ठीक है। तो आप याद रखना कि पहला सेंसस 1872 में आया था लॉर्ड मेयो का, लेकिन अगर पूछे कि सक्सेसफुल सेंसस, सफल जनगणना कब आया था, तो 1881 में लॉर्ड रिपन के द्वारा, जिनको बोला जाता है गुड वाइसराय ऑफ इंडिया, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। तो जैसा कि 2011 के जनगणना से हम देख सकते हैं कि इंडिया का रैंक पॉपुलेशन के हिसाब से, ठीक है, जनसंख्या के दर से, ये जनसंख्या से सेकेंड स्थान पे है और चाइना फर्स्ट स्थान पे था। लेकिन अब बात करें तो इंडिया फर्स्ट पे आ चुका है और चाइना सेकेंड पे चला गया, ठीक है। तो दशकीय वृद्धि जो थी इंडिया के पॉपुलेशन में वो थी 17.64%, ठीक है, और चाइना की जो थी वो थी 19%। तो कुल जनसंख्या 2011 के जनगणना के ही मुताबिक कितनी थी, तो ये थी 121 करोड़ आठ लाख चौवन हजार नौ सौ सतहत्तर, ठीक है। और इसमें से पुरुष कितने थे, पुरुष जनसंख्या थी कितनी थी, बासठ करोड़ सैंतीस लाख चौबीस हजार दो सौ अड़तालीस, ये कुल जनसंख्या का इक्यावन दशमलव पाँच चार परसेंट था, ठीक है। और बात करें महिला जनसंख्या कितनी थी, तो महिला जनसंख्या थी 58 करोड़ 64 लाख 69,174, ठीक है। ये कुल 48.46% थे टोटल पॉपुलेशन के। और 2011 के सेंसस के मुताबिक से कुल कितने जिला थे, तो जिला की संख्या हो जाएगी 640। आप इसको याद रखना, ये पूछा जाता है, ठीक है, कि 2011 के सेंसस के अकॉर्डिंग कितने डिस्ट्रिक्ट थे, टोटल नंबर ऑफ डिस्ट्रिक्ट कितने हैं, जिलों की कुल संख्या क्या है, तो वो है 640। आप इसको याद रखना, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं, नेक्स्ट आगे बात करते हैं। तो अगर बात कर ले कुल साक्षरता दर, तो साक्षरता दर कुल था वो है 74%, ठीक है। और इसमें बात कर ले पुरुष का साक्षरता दर, तो पुरुष की साक्षरता दर है बिरासी दशमलव एक जीरो परसेंट, ठीक है। तो आप ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और उससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है महिला साक्षरता दर, ठीक है। महिला साक्षरता दर था पैंसठ दशमलव पाँच जीरो परसेंट। इसको आप ट्रिपल स्टार कर लो क्योंकि ये बहुत बार पूछा जा चुका है, पिछले एग्जाम्स में आ चुके हैं ये, और आगे भी हो सकता है तो ये पूछा जा सकता है कि फीमेल का literacy रेट कितना है, ठीक है। 2011 के सेंसस से ही पूछते हैं जनगणना से, तो आप याद रखेंगे 65.50%।
अगर पूछ ले आपसे कि जनसंख्या का घनत्व कितना है प्रति वर्ग किलोमीटर, तो वो है तीन सौ बिरासी। ये पूछा जा चुका है Previous year question में, ठीक है। तो ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है कि डेंसिटी पूछ ले, ठीक है, जनसंख्या के आधार पर घनत्व प्रति वर्ग किलोमीटर कितना है, तो तीन सौ बिरासी है। और आपसे लिंग अनुपात पूछ ले प्रति हजार पुरुष पे, सेक्स रेशियो पर थाउजेंड मेल्स पे, तो वो है नाइन फोर्टी थ्री फीमेल्स, ठीक है। ये एडल्ट में। अगर बात कर ले चाइल्ड का, चाइल्ड का sex ratio up to six year, छह वर्ष तक का बाल लिंग अनुपात कितना है, तो वह है नौ सौ उन्नीस फीमेल, ठीक है, नौ सौ उन्नीस महिलाएं हैं पर हजार मेल पे, ठीक है। तो चलिए आगे बात करते हैं इसी में। तो ये सब इंपॉर्टेंट है, आप इसे याद कर लेना, ये सब मैं स्टार लगा दे रहा हूँ, ये सब इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है, बार बार रिपीट होते हैं, तो आप इसे याद कर लेना। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट बात कर ले कि सर्वाधिक आबादी वाले महानगर कौन है, तो टॉप पे है मुंबई, उसके बाद है दिल्ली, उसके बाद आता है कोलकाता, फिर है चेन्नई, फिर है बेंगलोर, ठीक है। तो आप इसको याद रखना, टॉप के तो याद ही रखना, टॉप थ्री तो याद ही कर लेना, पूछ देता है कि टॉप थ्री कौन है, ठीक है। अगर बात कर ले लिस्ट पॉपुलेटेड, सबसे कम आबादी वाले राज्य या केंद्र शासित प्रदेश, तो लक्षद्वीप केंद्र शासित प्रदेश है, ठीक है, जो सबसे कम है। उसके बाद दमन एंड दीव है, दादर एंड नागर हवेली है, अंडमान एंड निकोबार आइलैंड है, फिर सिक्किम है, ठीक है। तो आप इसको याद रखना, आपको पीडीएफ मिल जाएंगी, ठीक है। डिस्क्रिप्शन लिंक में हमारा चैनल, Telegram चैनल का लिंक होता है, वहां से जाकर आप पीडीएफ ले लेना। एक बार पीडीएफ को गो थ्रू कर लेना दो से तीन बार, ताकि आप एग्जाम के लिए फुल टू रेडी रहें। इसमें सारे क्वेश्चन जो भी मैं डिस्कस कर रहा हूँ सारे इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इससे क्वेश्चन बने हुए हैं प्रीवियस ईयर में और आगे भी बन सकते हैं, क्योंकि बार बार रिपीट होते हैं। और हम बात कर ले सर्वाधिक जनसंख्या वाले राज्य, जिनमें जनसंख्या सबसे ज्यादा है, दो हज़ार ग्यारह का सेंसस, आप याद रखना ये दो हज़ार ग्यारह का है, ठीक है, प्रेजेंट का नहीं है, ठीक है। तो उत्तर प्रदेश सबसे शीर्ष पे है, उसके बाद है महाराष्ट्र, फिर है बिहार, फिर है वेस्ट बंगाल और आंध्र प्रदेश, ठीक है। तो टॉप थ्री तो आप याद ही रखना, ठीक है, सबके टॉप थ्री याद करना। और शीर्ष साक्षरता वाले राज्य या केंद्र शासित प्रदेश कौन से, टॉप लिटरेसी रेट वाली यूटीज या स्टेट्स कौन से हैं, तो सबसे फर्स्ट पे केरला, इस, इसका लिटरेसी रेट है 94%। सेकेंड पे याद रखना आप लक्षद्वीप 91.85% है, फिर है मिजोरम 91.33% है, फिर आता है फोर्थ पे गोवा 88.70% और फिर आता है त्रिपुरा 87.2%, ठीक है। ये सब टॉप पे है, ठीक है। तो लिस्ट पे कौन कौन है वो भी देख लेते हैं कि लिस्ट साक्षरता दर वाले कौन कौन से हैं। तो आगे आइए कि सबसे कम साक्षरता वाले राज्य या केंद्र शासित प्रदेश कौन है, तो सबसे कम है बिहार में, कितना है तो 63.82%, याद रखना ये 2011 का है, ठीक है। उसके बाद किस पे है सेकेंड लिस्ट कौन सा है, तो अरुणाचल प्रदेश है 66.95%, और उसके बाद कौन से है तो राजस्थान 67.0% से, ठीक है। और बात कर ले कि उच्चतम घनत्व वाले राज्य या केंद्र शासित प्रदेश कौन प्रति वर्ग किलोमीटर से, कौन सा हाई डेंसिटी स्टेट है जहाँ की डेंसिटी बहुत ज़्यादा है, या फिर वो यूटी है या स्टेट है जो शीर्ष पे है। तो शीर्ष पे आप कह सकते हैं कि दिल्ली है, टॉप पे है दिल्ली, ठीक है, ये सबसे हाई डेंसिटी वाले स्टेट है। उसके बाद आता है चंडीगढ़ यूटी, ठीक है, फिर है पुदुचेरी, फिर आता है दमन एंड दीव और फिर आएगा लक्षद्वीप, ठीक है। तो ये सब आप याद रखना, ठीक है, कम से कम तो लिस्ट याद रखना, ये एक दो बार पूछा जा चुका है, ठीक है। और होता है कि ये रिपीट हो रही है, ये सब क्वेश्चन कम ही क्वेश्चन इनसे बनते हैं क्योंकि ये फिक्स है, लिमिटेड चीजें हैं जो मैं बताया हूँ इसी में से आते हैं और बार बार आते हैं, तो आप चीज़ों को याद रखना, ठीक है। रिपीटिव क्वेश्चंस आते हैं, मैं आगे डिस्कस भी किया हूँ, तो आप उन सबको याद रखना। तो हाईएस्ट पॉपुलस यूटी, सर्वाधिक आबादी वाले केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है, तो दिल्ली है। लीस्ट पॉपुलेटेड पॉपुलस यूटी आपसे पूछे तो वो हो जाएगा लक्षद्वीप, ठीक है। हाईएस्ट दिल्ली और लीस्ट लक्षद्वीप। और स्टेट का पूछे सबसे पॉपुलस कौन सा है, तो उत्तर प्रदेश, और सबसे कम तो सिक्किम, ठीक है। और रूरल पॉपुलेशन इन इंडिया सबसे ज्यादा किसमें है, तो उत्तर प्रदेश में। भारत में सर्वाधिक ग्रामीण जनसंख्या, ठीक है, उत्तर प्रदेश बहुत बड़ा राज्य है तो इसमें सबसे अधिक ग्रामीण जनसंख्या है, ठीक है। तो आप इसको तो कम से कम ध्यान में रखना ही, इस पांच को जरूर रखना, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। चलिए मैं इसको स्टार मार्क कर देता हूँ, 5 स्टार, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है, इसको आप एक बार जरूर देखना, इनसे क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। तो आगे हाईएस्ट सेक्स रेशियो वाले स्टेट कौन सा है, तो केरला, इसमें कितना है, एक हजार चौरासी फीमेल है, ठीक है, एक हजार चौरासी फीमेल्स है पर थाउजेंड मेल पे, ठीक है। तो इसका सेक्स रेशियो सबसे ज्यादा है। और बात करें लोएस्ट की तो वो है हरियाणा में 879 फीमेल पर थाउजेंड मेल। और हाईएस्ट सेक्स रेशियो यूटी की बात कर ले तो वह है पुदुचेरी में, ठीक है, देख पा रहे होंगे एक हजार सैंतीस है। और लोएस्ट की बात कर लें यूटी में तो वह है दमन दीव में 618, ठीक है। ये चारों भी बहुत इंपॉर्टेंट बनते हैं एग्जाम बेसिस पे, ठीक है, तो आप इसको भी याद कर लेना। और बात कर ले हाईएस्ट पॉपुलेशन डेंसिटी कहाँ की है, किस राज्य में सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन डेंसिटी है, तो वो है बिहार, ठीक है। और सबसे कम पॉपुलेशन डेंसिटी कहाँ है, तो अरुणाचल प्रदेश। और अर्बन पॉपुलेशन कर दें इंडिया का तो वो है महाराष्ट्र में हाईएस्ट है, और लोएस्ट अर्बन पॉपुलेशन कहाँ है, तो लक्षद्वीप में, ठीक है। ये सब कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो मैंने आपके साथ डिस्कस किए हैं, ठीक है। ज़्यादा पॉइंट्स नहीं है, कम ही है जो कि एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं। तो आप इसको एग्जाम देने से पहले एक बार मेरी pdf देख लेना, आप उसको 2-3 बार गो थ्रू कर जाना, ताकि आपका 2 से 4 नंबर अगर जो भी क्वेश्चन आते हैं वो आपके फिक्स हो जाए, ठीक है। क्योंकि जीके में स्कोर करना बहुत डिफिकल्ट टास्क होता है, तो आप कम चीज़ पढ़ के ज़्यादा स्कोर कर पा रहे हो तब उस चीज़ के साथ जाओ, ठीक है।
तो चलिए इसके साथ क्वेश्चन आंसर का सेशन आ गया, ठीक है। तो हमने जो पढ़ा है आपको हो सके तो बहुत चीज़ें पहले से याद होगी, अगर नहीं भी याद होगी तो मैं क्वेश्चन डिस्कस करूंगा तो आपको चीज़ें क्लियर होती जाएंगी कि कैसे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं इस पे, ठीक है, प्रीवियस ईयर के, और सेम ऐसे ही क्वेश्चन आगे भी पूछे जाएंगे, ठीक है। आपको 10 सेकेंड मिलेगा, आपको बताना है कि हाईएस्ट सेक्स रेशियो वाला स्टेट कौन सा है, कौन सा राज्य है जहाँ पे रिकॉर्ड किया है highest sex ratio. Kerala, Mizoram, Haryana, Punjab. तो आपके पास चार ऑप्शन है। चलिए इसी के साथ टाइम अप हो गया है। तो हाईएस्ट सेक्स रेशियो वाला कौन सा है, तो वो है केरल, ठीक है। मैं बता चुका हूँ, आप देख लेना एक बार क्लास ओवर होने के बाद पीडीएफ फिर से देख लेना तो आपको सारी चीजें क्लियर हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर ले तो बताना कि कौन सा UT according to census 2011 least populous है, ठीक है। Daman and Diu, Sikkim, Lakshadweep, Andaman and Nicobar island. I hope आप लोगों ने आंसर कर दिया हो। तो इसका राइट आंसर है दमन एंड दीव, ठीक है। दमन एंड दीव सबसे लीस्ट पॉपुलस है यूटी, ठीक है। नेक्स्ट की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि number of district recording in census was, 2011 के सेंसस के अकॉर्डिंग कितने जिला है, ठीक है, कितने जिले रिकॉर्ड किए गए हैं, 640, 740, 840, 550। चलिए टाइम अप हो गया। आई होप आप लोगों ने आंसर कर दिया होगा, सही से आंसर कर दिया होगा। तो इसका जो राइट आंसर है ये है 640, ठीक है। फॉर सेकेंड स्लाइड में ही बताया था आपको। चलिए नेक्स्ट की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि what was the estimated cost of census 2011, ठीक है। ये सेकेंड पेज में था कि Census 2011 का कितना कॉस्ट आया था, 11 बिलियन, 22 बिलियन, 11 मिलियन, 1 बिलियन, ठीक है। तो चलिए टाइम अप हो गया। तो मैंने आपको बताया था 22 मिलियन, या आप इसको बोल सकते थे कितना, 220 करोड़ थे ना, या 2200 करोड़ था, जो भी था आप देख लेना एक बार, 220 या 2200 करोड़ ही था, 2200 करोड़ ही था। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहा है कि which of the following pair is wrong, state और उसका सेक्स रेशियो दिया हुआ, तो आपको बताना कि इन चारों में से कौन सा रॉन्ग है। केरल का दिया हुआ दस सौ चौरासी, आंध्र प्रदेश का नौ सौ बिरानवे, दिल्ली का आठ सौ छियासठ और हरियाणा का आठ सौ तिरानवे। तो आई होप आप लोगों ने सही आंसर कर दिया। इसका सही आंसर जो रॉन्ग मैच है वो है हरियाणा, इसका 893 नहीं है, इसका जो राइट है वो है 879, ठीक है। तो यही इनकरेक्ट मेल, बाद में कि ये करेक्ट है, ये भी करेक्ट है और ये भी करेक्ट है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछ रहा है कि किस राज्य का सबसे लोएस्ट सेक्स रेशियो है, which state has the lowest sex ratio. चार ऑप्शन है, हरियाणा, केरला, तमिलनाडु, महाराष्ट्र।
तो इसी के साथ आपका टाइम अप हो गया है, आप लोगों ने आंसर दे दिया होगा, अभी ही बताया है, पिछले ही स्लाइड में आपने देखा था, तो वो है हरियाणा। ठीक है, कितना बताया था? 879 फीमेल पर थाउजेंड मेल। ठीक है, चलिए नेक्स्ट की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन करा है as per census 2011 India sex ratio, India का सेक्स रेशियो कितना है 2011 के जनगणना के अकॉर्डिंग? चार ऑप्शन है, फटाफट आंसर कीजिएगा। चलिए इसी के साथ टाइम अप हो गया और आई होप कि आप लोगों ने सही आंसर किया होगा। इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर 2 940। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि which state has become the most densely populated state with 1102 person per square kilometre. आपसे कह रहा है कि कौन सा स्टेट है जो सबसे ज्यादा घनत्व, घनत्व वाला स्टेट है जनसंख्या के हिसाब से, और दिया भी है नंबर, तो आपको बताना है कि वो कौन सा है। चार ऑप्शन है आपके पास। तो हमने सेकेंड लास्ट स्लाइड, सेकेंड लास्ट या लास्ट स्लाइड में ही पढ़ा था कि वो है बिहार, जिसमें सबसे ज़्यादा डेंसली पॉपुलेटेड लोग हैं। ठीक है, 1102 पर्सन है पर स्क्वायर किलोमीटर। चलिए नेक्स्ट बात कर ले। नेक्स्ट आपको बताना as per census 2011 the population density of India कितना है। ये सेकेंड स्लाइड में ही था कि पॉपुलेशन डेंसिटी इंडिया का कितना है 2011 के जनगणना के अनुसार। चार ऑप्शन मिले आपको। चलिए इसी के साथ टाइम अप हो गया। आई होप आप लोगों ने एकदम करेक्ट आंसर किया होगा और वो आपका करेक्ट आंसर है 382। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि as per 2011 census second most populous country in the world कौन सा है। आप लोगों ने जल्दी ही आंसर दे दिया होगा। 2011 की जनगणना से कह रहा है, भावनाओं में मत बह जाना, अभी का मत कर, कर देना आंसर। ठीक है, एग्जाम में एक बार देख लेना कि 2011 दिया हुआ है या नहीं। ठीक है, अगर 2011 दिया होगा तो वो कौन सा हो जाएगा, इंडिया। अगर 2011 नहीं दिया हो तब आप मार के आना चाइना, तो आपका सही हो जाएगा आंसर। ठीक है, तो आज के लिए बस इतना ही। आपको आज का क्लास कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताना, और ये क्लास बहुत ही इंपॉर्टेंट है तो उन सभी दोस्तों से शेयर कर देना जो कि एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं और नेक्स्ट एग्जाम जिनका है। ठीक है, नेक्स्ट एग्जाम जो होने वाला है cgl का, जिसमें अपीयर हो रहा है, क्योंकि उनके 2 नंबर पक्के हो जाएंगे। और ये वीडियो हमारा ज़्यादा से ज़्यादा 20 मिनट का होगा, तो 20 मिनट में प्रैक्टिस भी कर लेंगे क्वेश्चन के, इंपॉर्टेंट चीज़ें भी डिस्कस हो जाएंगी, तो उनसे शेयर करना न भूलें। ठीक है, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट स्टैटिक का वीडियो लाऊंगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक जो कि एग्जाम के लिए बहुत बेनिफिशियल होगा, और एकदम इंपॉर्टेंट कंटेंट लाऊंगा, ज़्यादा इधर उधर की बातें नहीं लाऊंगा, वही लाऊंगा जिससे आप पढ़ के एग्जाम में नंबर सिक्योर कर लो। ठीक है, तो तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।